Hello everyone, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल apna safar 786 में। आज हम जो टैरो कार्ड रीडिंग कर रहे हैं इसमें देखने की कोशिश करेंगे AAJ RAAT आपके पार्टनर आपके बारे में क्या सोचने वाले हैं, उनकी current feelings आपके लिए क्या रहने वाली हैं। ओके, निकालते हैं कुछ कार्ड्स और देखते हैं क्या कुछ चलने वाला है आपके पार्टनर के दिल दिमाग में। वैसे रात तो हो ही चुकी है, अभी से देखना शुरू करेंगे, यानी कि इस वक्त की फीलिंग्स भी देखेंगे और मिडनाइट की फीलिंग्स भी देखेंगे। सोने से पहले क्या सोच रहे हैं और सोने के बाद ख्वाबों में किसको देखने वाले हैं ये भी देखने की कोशिश करेंगे। ओके व्यूअर्स, सो अभी तक मैंने जो कार्ड्स निकाले हैं आपके लिए वो आए हैं guilt, separation, silence, awareness, flowering, integration, aloneness. बहुत ही beautiful card the lovers. And bottom of the deck जो हमारे पास कार्ड आया है वो आया है द माइजर का। ओके, चलिए रीडिंग स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। यहाँ ऐसा लगता है आपके पार्टनर को इस वक्त जो गिल्ट है ना वो किसी बात का है। इस वक्त ये पर्सन काफ़ी दमन करने की कोशिश कर रहा है। एक ऐसी बात जो ये पर्सन ना बहुत ज़्यादा फील कर गए हैं या फिर इस पर्सन ने आपको फील करने के लिए मजबूर कर दिया था। आपको बहुत बुरी लगी है इस पर्सन की वो बात, बट अब ये पर्सन ये सोचकर काफ़ी परेशान है कि इसने वो बात बोली ही क्यों। हो सकता है कोई ना कोई बात तो इस पर्सन ने आपके साथ ऐसी कर दी है या बोल दी है आपको जो आपको बहुत हर्ट कर गई है, बहुत बुरी लग रही है। तो ये पर्सन ना इस वक्त काफ़ी साइलेंट है और ख़ुद को शांत करने की कोशिश कर रहा है, अपने उस गिल्ट से निकलने की कोशिश कर रहा है। इस पर्सन ने ऐसा तो लगता ही है आपको काफ़ी हर्ट किया है, आपको इस पर्सन की काफ़ी सारी ऐसी बातें हैं जो बहुत बुरी लगी हैं, बट इस पर्सन को भी बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो अपनी खुद की ही बुरी लग रही हैं। अब ये पर्सन पछता रहा है और ख़ुद की गलतियों को रियलाइज़ कर रहा है। और AAJ RAAT इस पर्सन की जो फीलिंग्स रहने वाली है ना कुछ इस तरह की ही है कि ये जो कुछ भी इस पर्सन की लाइफ में चल रहा है ना, इसके जीवन में कुछ अवेयरनेस आने जा रही है। इस पर्सन के जीवन में कुछ ऐसे बदलाव आने जा रहे हैं जिसकी वजह से ये पर्सन काफ़ी डिस्टर्ब है। AAJ RAAT ये पर्सन काफ़ी डिस्टर्ब रहने वाले हैं और इस पर्सन को ऐसा लगेगा कि ये पर्सन बहुत ही तन्हा हो गए हैं, अकेले हो गए हैं। लोनलीनेस इस पर्सन को ना बहुत बुरी लगने वाली है AAJ RAAT। इस पर्सन को ऐसा लगेगा कि इस वक्त इस पर्सन के पास कोई भी नहीं है जो इसका अपना हो। इस पर्सन को ऐसा लगेगा कि आप ही इस पर्सन के अपने थे और आप उस गार्डन की तरह थे उस फूल की तरह थे, उन फ्लावर्स की तरह थे, उन पौड़ पेड़ पौधों की तरह थे जो इस पर्सन के जीवन में खुशी लाता था, जो इनकी लाइफ को खुशियों से महकाता था, अपनी खुशबू से महकाता था। इस पर्सन को अकेलापन होने नहीं देता था। इस पर्सन को ऐसा भी लगने वाला है कि आप इसके सोलमेट हैं, आपके साथ इस पर्सन का जो कनेक्शन है पास्ट लाइफ कनेक्शन है, क्योंकि यहाँ पर इंटीग्रेशन भी आ गया है। इस पर्सन को ऐसा लगेगा कि ये पर्सन आप ही की परछाई है, आप इसकी परछाई हैं, ये आपसे अलग नहीं हो सकता। आपसे जुदा होने की कोशिश करता है तो इस पर्सन को बहुत तकलीफ़ होती है, बहुत दर्द होता है और वो दर्द AAJ RAAT ये महसूस करने वाला है, ख़ुद को अकेला फील करेगा, आपको एक उस खुशबू की तरह देखने वाला है जो इसके जीवन में महक चुकी थी और इस पर्सन ने उस खुशबू से अपने जीवन को महकाया था और इन गलतियों की वजह से जो पर्सन ने कर दी है, जिसका गिल्ट इस पर्सन को है, जिसकी वजह से आप दोनों अलग हो गए हैं, आपकी बात नहीं हो रही है और ये पर्सन भी अकेलापन फील करेगा AAJ RAAT, इसको एहसास होगा। अगर पहले इसको एहसास नहीं था ना इस बात का कि आपसे जुदा होकर ये किस तरह फील करेंगे, रह पाएँगे या नहीं रह पाएँगे, तो आज इस पर्सन को एहसास होगा कि ये पर्सन नहीं रह पाएगा आपके बिना। ये रिटर्न आने का सोचेंगे और इसके दिल में जो प्यार वाली फीलिंग्स आपके लिए थी वो फिर से जागने वाली हैं। इस पर्सन के दिल में आपके लिए प्यार उमड़ने वाला है। ये पर्सन एहसास करेगा इस बात का कि ये आपसे जुदा होकर नहीं रह पाएँगे। इस पर्सन को आज इस बात का एहसास होने वाला है। ये पर्सन चाहे जागते रहें या फिर सोते रहें, आप ही के सपने देखेंगे, आप इनके ख्वाब और ख़यालों में रहने वाले हैं AAJ RAAT। और जैसे जैसे ये रात बढ़ती चली जाएगी, इस पर्सन की जो मिसिंग एनर्जी है ना आपके लिए, वो भी बढ़ती चली जाएगी। ये पर्सन आपको बहुत मिस करने वाला है AAJ RAAT। ये पर्सन हो सकता है कि आज रो भी दें आपको याद करके, पास्ट में बिताए हुए लम्हों को याद करके रो दें, तो ये पर्सन AAJ RAAT बहुत रोने वाले हैं, आपको बहुत मिस करने वाले हैं। इस पर्सन को ऐसा लगेगा कि जो भी इस पर्सन के अपने होते हैं ना, इस पर्सन से दूर चले जाते हैं या फिर ये खुद ही ऐसी गलती कर देते हैं, ऐसी मिस्टेक्स कर देते हैं, जो लोग इनको सबसे ज़्यादा चाहते हैं उन्हें ही हर्ट कर देते हैं। तो इस पर्सन को इस बात का एहसास होगा कि इस पर्सन ने आपको भी बहुत हर्ट कर दिया है और ये पछताने वाला है AAJ RAAT। ये पर्सन अगर ये गर्ल है ना, तो इस पर्सन को बहुत एहसास होगा इस बात का कि आपने इस पर्सन को बहुत प्यार दिया था, बट इस पर्सन ने आपकी वैल्यू को नहीं समझा, आपके प्यार को नहीं समझा और आप पर किसी और को प्रायोरिटी दे दी है ना, तो वो गर्ल AAJ RAAT बहुत ज़्यादा आपको मिस करेगी। हो सकता है ये वापस आने की कोशिश भी करें। और अगर आपका पार्टनर मेल है तो ये मेल पार्टनर भी अगर कहीं स्टक था तो वहाँ से निकलने की कोशिश ज़रूर करेगा, क्योंकि AAJ RAAT आप इसको बहुत याद आने वाले हैं, ये आपको बहुत मिस करने वाला है। ओके व्यूअर्स, तो यहाँ पर ना दोनों की एनर्जी मुझे नज़र आ रही है, मेल और फीमेल।
तो ये पर्सन जो भी है मिस तो बहुत करने वाले हैं। जैसे जैसे ये रात बढ़ेगी इस पर्सन की जो मिसिंग एनर्जी है वो हाई होती चली जाएगी और रात का एक ऐसा पहर भी आएगा जब ये अपने रूम में होंगे तो निकल कर खुले आसमान में जा सकते हैं, उन तारों से बातें कर सकते हैं, आसमान से बातें कर सकते हैं और आपके लिए बहुत सारी प्रेयर्स भी कर सकते हैं। ओके व्यूअर्स, तो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको पसंद आई होगी, कुछ तो क्लैरिटी मिली होगी, कुछ तो रेजोनेट की होगी। मैं मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। Bye bye.